हेलो प्रेंट्स विल्कम बैक टू माई चैनल इन प्रिया कुग रेस्पी तो आज मैं आप लोग के शाद शेयर करने वाली हूं होली के स्पेशल डिस गुजिया की रेसिपी चाहिए आप जितने भी पकवान बना ले लेकिन अकर होली पर गुजिया नहीं बनाया तो इसलिए आज मैं आप लोग के शाद गुजिया के रेसिपी शेयर करने वाली हूं तो चलिए मैं अपनी वीडियो को शुरू करती है तो मैंने या गुजिया के डो बनाने के लिक बड़तन लिया है और उसमें 1 kg मैदा लिया है तो हम इसमें 200 ml तेल डालेंगे आप चाहे तो इसमें करें जी होता है जोती है जी हर अनुट बहुंत कर दोमारें और मैदा ओए ऊए। मिलाना चलिए मोल अचाई क्या से यह का बने में लगवें इसे 5-6 मिनट तक मिलाते रहना है जब तक अच्छे से बुर्बुरा ना हो जाए आप देख सकते हैं कि काफी अच्छे से मिल चुका है तो अब में इसमें हलका हलका पानी डालते हुए इसका एक सॉफ डोर रेडी कर लेंगे इक बार में हम ज्यादा पानी एड करने ही करें ने तो हमारा डोग गीला हो सकता है तो वह पिर दिक्कत हो जाती है में बनाने में इसलिए हमें दीरे दीरे पानी एड करके इसका सॉफ डोर रेडी करने हुए तो यहां पे हमारा डोग रेडी हो चुका है और मैंने इसे थोड़ा सा टाइट रखा है क्योंकि जब तक इसके स्टफिंग रेडी करेंगे तब तक यह तोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा तक मैं इसे ढख रख दिया है तो अब स्टफिंग बनाने की बारी आती है तो मैंने स्टफिंग बनाने के लिए मैंने अधा किलो सूजी लिया है जितना हमें सूजी लेना है उतना ही हमें चीनी लेना है मैंने बराबर मात्रा में चीनी ली है तो अब मैंने 8-10 काजु को चोटे-चोटे टुक्रों में काट लिया है मैं 8-10 मैंने किसमिस लिया था उसे भी मैं देख सकते करें और जी तेख सकते हैं ऐसे भी तकुरिया और गी देख नीमें से कट कर लिया और में चारी लाइची ली ती के दाने को अच्छे से पीस दिया और मैंने यह 200 g खुआ जिसे मावा कहते हैं अब हम स्टफिंग बनाने के तरफ बढ़ते हैं सबसे पहले कराए को गर्म होने के लिए रख आधे करेंगे गी के गर्म हो जाने पर हम इसमें सूजी एड़ करेंगे पर सूजी को हम अच्छे से मिलाएंगे और इसको अच्छे तरीके से बुनेंगे सूजी को हमें लगतार मिलाते रहना है नई तो यह नफें पर किला कराई के लाल को रिπαसे नाड्यां और बादाम को निपकाने करेंगे और हम झालिया नाड्याट करें तक चक्र Alabam तक तक ब्राता करेंगे। फॉक था मैं नशा उसी कि सब्सक्राइए में मावे को अच्छ exposed करेंगे या आप सकते हैं तो हम इसे चोटे चोटे टुकड़ों में अच्छे से फ्राइब करेंगे अच्छा हो जाए तो यहां पर अच्छे से भून चुका है तो अब गैस को आफ कर लेंगे और अब ने जो सूजी को ठंडे होने के लिए रखा था उसमें अब हम चीनी आड़ कर लेंगे और इसके बाद हम उसमें किस्वीस आड़ कर लेंगे किया मैंने काजू भी आड़ कर लिया है उसके बाद मैंने बुने हुए ड्राइप्रूट्स नारियन और बडाम को भी आड़ कर लिया है इन सब चुछो को आड़ करने के बाद हम ने जो प्राई किया था मावा उसे भी हम इसमें करेंगे मैंने साड़े मावे को आड़ कर लिया है आप देख सकते हैं तो इसके बाद हम इसमें इलाची आड़ करेंगे पीस के रख के दियוכे इसमें चण जया है ठीं करैंड़े अ कि साड़े मिक्सचरे एक साथ olabilir अ मता ज़ा तो अगार अगर को कई चीन चर्च को इस पर रख भी ह мясका चार डाल सकते हैं तकक यह अच्छी हो जाए तो यहां हमारी गुज्जिया के स्टफिंग एक्दम रेडी हो चुकी है तो अब हम इसे इक दूसरे बतण में निकाल लिया तो मैं इहां इसे अराहर प्रोस् एक चोटे टुकड़ो को लिया है और अब मैं इसे राउंड राउंड करके अच्छा सेव दूंगी और इसको मैं चकड़े पर अच्छे से बेल दूंगी इसे हमें काफी पतला बेलना है काफी क्रिस्पी बने और खाने में बहुत ही स्वारिस्ट लगे तो आप यहां देख स मैं बडी है को आप बाढ़ी आति है गुर्लिया में स्टाफिंग भरने की बारी तो मैंने यहां गुर्डिया में कर लिया है और इसके ऊपर मैंने तो यहां पर हमारी गुजिया एकदम रेडी हो चुकी है आप देख सकते हैं इसका इतना अच्छा आया है तो अब हम इसे फ्राइब करेंगे चलिए फ्रेंड्स अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं तो मैंने एक कराही में तेल को गर्म होने के लिए जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें दुजिया एड्ड कर लेंगे और इसे हमें मेडियम फ्लेंग पकाना है नहीं तो एक बार में लाल हो जाएंगी और अंदर से अच्छे से नहीं पकेंगी तो हमें बीच बीच में इसे दूसरे साइड भी पलट देना है तक यह दोनों साइड से अच्छे से पक जाए और इसे लगबग लाइट ब्राउन ओने तक हमें फ्राइब करना है हमें से ज्यादा ब्राउन भी नहीं करना है नहीं तो यहां पर हमारी गुजिया एक्दम र बाहर निकाल लेंगे तो इसको बाहर निकालने के बाद आप टीश्यू पेपर या नॉर्मली पेपर पर रख सकते हैं कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑइल अब्सवर्ब हुए है वह पेपर इसे एब्सवर्ब कर लेगा और यह हमारी हेल्थ के लिए भी सही होता है तो मैं इसे एक पेपर पर रख लिया है तो मैंने असारी गुजिया को प्राइब कर लिया आप देख सकते दोस्ते कितना अच्छा लग रहा है देखने में यह खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है तो आप ज़रूरी बनाए क्योंकि गुजिया के बिना होली तो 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 आप आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हूँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं मेरे वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को हिट करें आपको ओष्पाー मत सब्सक्राइब करें अधर करें ड्माहिए अधर से टमें को लेउसे व्याद जोई सब्सक्राइब